एलो स्टूरेंट एम किरन वेलकम टू एक्जाम की क्लासिस जिदन की तो अपकमिंग एक्जाम ओन वाले ने ठीक है जिदन पी टिपल एसपी कलर्ट नाल एक्जाम है ठीक है उस तो बाद हो सकता है कोप्रेटी फूड इंस्पेक्टर दा एक्जाम भी आवे और दूसरा पादे हो सिर्फ को अखले कुंसेप्ट पाद जोगे से तान एमसी क्यूनि सौल करने है प्रोची प्रॉब्लम है अगर तुछ सिद्धे एमसी क्यू दे जाओगे ओ तो भी प्रॉब्लम है क्योंकि तो गलत कन्फ्यूज हो जोगे ऑप्शन वेच ठीक है तो बैटर उन्द मैं प्रॉइड करेंगे जिनने जारा कि तो अड़ी बेसिक्स यह त्यारी है तो जिनना नो लगता कि साथी हिस्ट्री तियार नहीं है ठीक है जा फिर साथी पॉलिटी नहीं आंदी सानों सानों कोई चीज कन्फ्यूज कर दी संप्रेश्डेंट मीं को समझ आंदा नेशनल नहीं चीज को आप देखेंट नहीं कि पॉलिटी करवाई है ठीक है बहुत वदिया तरीक्या ना समझाया है तो यह तुसे कुंसेप्ट समझ रहे हैं तो एक्जाम की क्लास एप डाउनलोड कर लो ठीक है बहुत ही मताँ अफोर्डिवल प्राइस रख्या है बहूत ही कोई ज्यादा प्राइस नहीं है कि बहुत ही नौर्मल चीप प्राइस रखे आवे ऑगे तो ज्यादा ना था टाइम बेचान के मैसेज़ भी आँदे कि माना दो मिनट वेस्ट करते तेन मिनट वेस्ट करते पर जिनन नहीं जरूरी ही जरे मतलब की एना सोचागरों कि मैं नूं आ सब कुछ हमेशे कोई वीजन ना कदी भी लर्णिंग जरी है चड़नी नी चाहिए हमेशे की सिख दे रहना चाहिए ओके स्टार्ट कार दें ट्रीटी ओफ सगोली ठीक है ट्रीटी ओफ सगोली जरी ही साइंड हो इसी बिट्वीन ब्रिटिश और द गौर्खास ठीक है जरी कि ब्रिटिश नाल होई ब्रिटिश ते दूसरी साइड कौन सी गौर्खा गौर्खा दे राजेसान ठीक है नेपाल बेच इनना दे आपस बेच हो इसी लड़ाई तो फिर ए ट्रीटी ओफ सगोली जरी सी लास्ट लड़ाई सी नेपाल जरी एंड होई ही जरी सेकिंड ब्रिटिश ते नेपाल वार सी मतल्न नेपाल जरी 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 सगोली जरी जरी नेपाल बेच चाह कि कौन सी एक साइड गौर्खा सी दूसरी साइड कौन सान अंग्रेश सान ओके नेक्स्ट वासी गवर्नर जनर ऑफ इंडिया दूरिंग फस्ट एंगलो सिक्वार ठीक है प इंडिया दा ओके जरी फस्ट एंगलो सिक्वार सी तो यहां सी दोनों दो ऑन्गलो सिक्वार यहां सी दोने मतलब कि पंजाब जरी सी सिखो हार गे थी कारण सान की महराजन इंजी सिंग तो बाठीके जरे उत्तरदिकारी है राजय बने तीके ओ इंने दूर अंदेशी नह वी निटन सब्सक्राइब दूसरा वर्डा कारण सी कि जरे फॉस्स एंग्लो शिखवार वेच जिनाने कमान समान लिए सी लाल सिंग ते तेज तेज सिंग अगरेज्जानान मिले हुए सा तीके जिरी सी सि दूसरा जरी सिख आधी आर्मी सी हो और ये बहुत सारे अंग्रेज यह मतलग कि अपने वी उन्हार जासूस वाड़े सी ठीक है British ने दुसरा लाज सिंग टेज सिंग से वी इंग्रेज आली काम कारवा तें इना नहीं मतलब जीरी वी चली दिन दें की प्लाइन ठीक है ठीक है ठीक है ते आवी कारण सिंग ते तेंग तें घ्रदारी कारण ng Fame संद जेरा अपने कपज वेच उप आ गया सी अग्रीज जादवा रहा तीक वाद लॉड एललन बॉग टीक लॉड आलन बॉग जेरा सी ओझेवार सी ठीक होने मत्तर ओद में रोल सी थीक है सिंद लू कपज वेच चरंदे वेच अर नेक्स इन विच एर ती बैंटल प्रिटिश निज देहिं कि अगर तुसी पारे हो ठीक है इदे वेची कार्णाटिक वेया जरी फ्रांस ते ब्रिटिश ते वेच हो इसी प्लासी लेडाई बकसर दी लेडाई एंग्लो सिक वर्णागिरी लडाई हुई मैसूर्थ वेच तिपू सुल्तान तीक है उनने लडा अंग्रेज्जा ने कितना पार्त वेच कपजा किता ते हो अंग्रेज्जा तलावा कौन-कौन होर कंट्री देशा तो और आयसान पारत दे कपजा करने ठीक है ते कोश्चन आंदे रहे हैं जिवें सब तो बिला पूर्टगाल आई सी ठीक है सब तो लास्ट जानवाले भी पूर्त कियो थे ठीक है पूर्तगाल ओके ते दर कोश्चन आंदे रहें एक्जाम वेचे जब पहली पूर्तगाल ने ने कित अपनाई कित प्रांस और अंग्रेजजा ने इंपनेन प्लासी जरी प्लासी लड़ाई सी अप्रिटिश दे नवाब उफ बंगॉल दे लडाई फेमस क्यों है मशूर क्यों प्लासीज लडाई एन यह बहुत ही वड़े पद्दती हो इसी जग बहुत सालना तक चली सी जब बहुत मिन्याता कर चली सी प्लासीज लडाई फेमस ताम है क्योंकि वह तो खेदी लडाई के अंग्रेज इन्हें काबिल नहीं सी कि अर्षी कपजा कर लिए उन्हान ने बहुत लिप्लोमाटिक भी नल थिक बहुत ही दमाग नल पतलगे इंडिया दे वेची वेचे लड़े भी तो अपस वेच लडाई रिंदी गद्दी दे करके तो उन्हान इससे चीज़ा फैदा चकिया तो जदो प्लासीज लडाई हो भहत इंपोर्टर इंसिएंट है प Twin उनल फ्राइय Mouse ऑनल फैंप झ६्लेश पहुं। पिर उंदक लुब करने उनले कोषिए गञ माम पाइय हैनाद फिर कमड़े से उनली Chi उनल की उतये प्रफिर्या कॉछंस है वह दो खानी रियाला कमरा सी तो वह बहुत सारे अंग्रेज मारें गे था क्योंकि एक जो अधाब जादा नूड पूटर मैसूस हो इंहां रिवेच ते एदा गुस्था इनों गुस्था रोबर्ट कलाई नूँ ओके इसे करके उन्हें सोच एक इनना सोख निया इननों स्रा सब्सक्राइब करें अग्रेजिया ने मिर्जाफर नुवादा किता कि नुवाब बना दांगे क्योंकि तो खेदी लड़ाई है ठीक है अपने रिष्टेदारा ने रिष्टेदारा ने उन्हों हर आया सी तिक है अग्रेजिया ने किती अंग्रेजिया ने सिर्फ एक जगा नी अंग्रेजिया ने हर जगा ठीक है पहला की बेंगाउल ते कप जागिता ठीक है बेंगॉल ठीक है फिर उना ने दूसरी साइड अंग्रेजिया एक जगे फोकस करन दे सी उना दा दमाग सारे पास से ठीक है एक थे महाराजर नजी सिंग तर राशी एक थे मराठा दर राशी क्योंकि और अरंजेव तो बाद म पाते के आशी कि फिर आपना पड़ा पांडले आशी जिमी ते मारा जने जी सिंग तर कभजा थे मराठा दाई एक बेंगॉल दे नवाब कोली खान ने कभजा किता कोली खान तो बाद पर रगे जागे जागे अलवर्दी खान आया फिर्स राजुदोल आया और नीचे से मैसूर दे नवाब सी ठीक है और इस थे हैदराबाद दे नवाब सी अबदे नवाब सी एद्दा करके नो बहुत सारी रियास्ता बंगिया तो ब्रिटिश ने जो देखे हैं पेंगॉल मतलब सी अगर फोट पागे राज कर सकते हैं तो उनना मराठा दा भी साइड है कि पे मिदेशी के दी टाकतान और रोख दी थी तो उनना घ्रीटिश नो लगा कि जो तो महाराजा रंजी सिंग ने थी अधिक है और यह उनने अधिक है ब्रिदेशी ताकतार पार तवेच नहीं आंदेंगे थी अगर ने हड़ी नलवा जर बहुत ही वदिया सेना पती सी तो आप जेड़े सी आप सी जेड़ा नो दिक्कल सी ठीक है कि दूसरा की राजामान के उन्हान अपने वाल करके ठीक है यह जड़ी प्लासीदी लडाई सी एसे करके मिशूर सी कि अपने रिष्टेदारा ने की तोखा किता सी प्लासी लडाई करें पैटलो प्लासी सेंटी फिफ्टी सेवन केरें के देवें चोई ठीक है अंग्रेजी एक साइड रॉबर्ड ठीक है रॉबर्ड कलाई दा बहुत अब डाहात है ठीक है मेन कॉंट्रिबिशन है में रॉल के कभजा गरंते दूसरे साइड कॉन सी सिराज डॉबर्ड ठीक है टिक है नेक्स बहुंट्स फॉबर्ड विच अंधर विच उडर्विच त्रीटी ब्रिटिश कंपणी गेद दा दीवानी रहेट केडी संदी ले अंदर दीवानी राइट ले आसी बंगाल बिहार ते उडिसाद क्रों मुगरूरूलर शा अलम सैकिन्ड तो बंगाल बिहार उडिसादा कब जाले आशी तो मतलब कि दिवानी राइट के ओधिर जिन्दी पिजे मींदा कर आएगा टेक्स आएगा उसारा अंग्रेज जाएगा तो जाएगा केडी संदी वेच ठीके ट्रीटी ओफ अलाबाद हो इसी तो दूसरी लेडाई होई पहला प्लासी लेडाई होई ठीके इस राजु दौला ने खिलाफ ओधे रिष्टेदारा ने तो मीर जाफर की सी पता की मीर जाफर अंग्रेज जाना रले आओ या तो मीर जाफर और या तो एक आईजर वान थरड आर्मी जेडी सी मीर जाफर ने मतलब पर उन्हें किता मीर जाफर ने अपनी आडवी नोगे किता ही नी जदो सिराजु दोला लड़ रहा सी ठीके प्लासी लेडाई वेज ते उल्टा की हो या कि सराजु दोला नो के लिया गया ठीके उन बचन्री कोशे किती बार उतो निकल नहीं पाया उल्टा मीर जाफर दा ज और जाफर नो के लिए गद्धी देती नवाब बनाता क्योंकि जब्रिटिस तो कोई मोड नी सी इस राजे महराजे बनें दा ठीके उनना की चाहिए सिर्फ पैसा प्रोफिट चाहिए थी तिके उनना ओन इसी चोंदें के साथ नुधी नहीं जाए जाए दिनें जो आजे म मतलग की प्रॉफिट ज़रा सी एः ही कि प्रॉफिट है वह ब्रीटिश नो मिलेगा अंग्रिजज्य नो मिलेगा ते ज़रह नवाब की बना देता गया मीर्जाफर को थे वैस्ट बेंगॉल निंगोल ज़रह नाम थे पर दी पार्टिशन तो बाद यह फिरला बंगोली नाम तो इसका नवाब भा बना दिता है गया मीर जाफर नुट था किया है फिल जिदा नवाब बनाभा है पर नवाब भी फिलिग ही नहीं कि अंगरेज जेरे सी उनाने मतलब कि अपनी मर्जी कर ला पे क्योंकि उनान विए कि पाल तू नवाब भनें पर मतलब कि असी अजिदा तोगन भी वह दोना ही कि ख़र हो हो घूत सबस्कत हो जो ख़ुत सब्क्राइब एक जया हां झाल ऑधक्रिकशन हो सक्भिन तीर में अग्रमचिंग एक गाइब फिर और मेर नहीं बगाइब सब्सक्राइब कि छाख बाइब सतमय करते हैं Les gamいました कुरका का्सिम नभाप बनाता फिर इत्वाइब काम करने ओंडें नीघा लॉद मिस्यूज करने जो भी पेपर वगर टेक्स अपने चीज़ आब आवा बेच्चन देया मतलब वह अब सुनानी ने रहा तो मीर कास्म ने की इता है मीर कास्म ने सोच है कि एदना थे ब्रिटिश जाने नहीं है कि मेरे कल्डे बास्ता काम भें नी ब्रिटिश न अग्रेज जानु पार मतलग है उस तो चत्ना बंगोल तो औरने में की धीता वीर तासीं की थे अलाइंस बनाया मुगल राजा मुगल क्यों सिरा डूक्ट गऩीस मुगल राजा तीक किitel अत्रार सी मलिक पर ज्लचे कहने आवद लगा बाना के पर जले शलेख फ resistant कि न चैसे चुछ आपको तरह चैसर ना कि कॉंसा नंटी है तरह डे चीन ना चैसर हो या कि उनने में आ साइड कौन सार एक साइड बिलेशार दूसरी साइड कॉन सार नवाव दा जरा पिंगाल अमीर कासीं सी शाह अलंस्यां कि जरा मुगल राजा शी तरह अवद नवाव सी यह तेन जाने सी ठीक है और गट जोड़ते बना लिया ठीक है पर अंग्रेज इसना है बहुत जाना कॉंफीड़न्स आ चुका सी उन्हानु ओके जड़ी लड़ाई के नाम की कहला है दा बक्सर लड़ाई और बक्सर जेला ओ बेंगोल्च नी बिहार ठीक है बक्सर फेमस है प्लासी लड़ाई कि एक्षा लिए तो खेदी लड़ाई सी क्योंकि यह वह इस खोड़ी लड़ाई वेच झाल बंगर राजा कियोंकि नुद्ध जिए उसली लड़ाई वेच अंगरेजय ने सिरफ बेंगोल दे बल्कि उना ने मुगल राजा कि उस तरहीं नाम के दाए था मुगल राजा नों भी हडा था ठीक है इसका लिए पकसदी लडाई बहुत फेमस है इस तो बाद अगरे जदा क्या था क्या है पेज शाल हमने होड़ाया हरेक ना संधी साइन निए टीक है ट्रीटी ओफ अलाबाद वेच की साइन हो यह तो जगा जेरा जेरा टेक्स राविन्यू फ्लेक्ट किता जाएगा ठीक है बेंगा अंग्रेजा दोवारा बिहार उडिसा इना इक टेडि जगा था टेक्स लेंधर आप यह विन्यू लेंदर ओके इसका बाक्साधी लडाई जेड़ी सी ओफ इमसे नेक्स अफ्टा रिपीट अट प्लासी श्राज ऋ डॉला वास असेसिनेटर रही वास मेरदी हूं वास मेरदी नवाब ठीक है इना एक यह कि प्लासी लडाई हार रंटो ब पुछ यह कोशन ने पूछ यह कोशन ने पूचिया तो कौन वाब बने ऐसी मीड जाफर और हां स्टूडर्ट एक कोशन रही ने कि मैं अपने को बनाए एक प्रीविज जिए बार बार एक्जाम वेच आंदे हैं ठीक है इस सेंट्र देख्जाम वेच आया और दूसरा जिद आयरा जहर एक मुर्शिद कॉलि खान अलवर्डी खां सिराजा जौल्ड बने कि की बोलत कह सक दें해arth की नेक्स कोशन ओमतर्ड टीकец ौझ किई नहर है प्लासी बक्सर दी लडाई दासती तरह तो यह अपने कोश्चन दे जवाद दे सकते हैं इसलिए मता नुकें दी है के कौंसेप्ट जरूर पहला समझिया करो फिर तुसी इसली कोश्चन से जवाद दे सकते हो मोल्ड करके जितना भी ओके तेस राजु दोला ठीके के लडाई प्लासी लडाई होई सिराजु दोला ब्रिटिश वेच होई बक्सर दी लडाई होई 1764 अक्तूबर वेच होई एक साइड मीर कासम ठीके शाह आलम जो मुगल राजा सी अवदा नवाफ सी सुजाओ दोला और दूजी साइड कौन साल ब्रिटिश अंग्रेज ओके तरह चे बडोलाई इस पानीपदी लडाई हो इसी तेल नहीं धिके फरस्ट बैटल को तिरन नहीं यह जएड इंपॉर्टन थां इंपॉर्टन ह Bible ऄे पलंड़तल जों जड़ियां सान इंपॉर्टन थान ठीके पहली राष्ड़ सों सी एब्राहीं लोदी टीके होन एब्र लोद्धी जेरा राज जे सी ठीक है लोद्धी डैनस्टी जेडी सी खतम खिर्थी के बाबर द्वारा और बाबर दा अपना मुगल राज स्टापिर किता गया सी कदो इसी 1526 इसले डेड़ भी पॉर्टेंड है कीदे कीदे विच्छ होई ते केरा जित्तिया सी पहली पानिप लड़ा हो इसी एक बरत तेहे मुदे वेच अकबर प्पर्थी लडाए अपर यह और विच्छ हो इसी 15-56 इसी 556 इन देविच कौन जित्तियासी अकबर गश्टी के हुआ हो के ज़िए तीसरी पानिपर्थी लडाई होई जिके तीसरी पानिपर्थी लडाई होई एक साइ एम पर शाप दाली थीक है एम पर शाप दाली तेजिए जेत्वीदी होई सी एम शाप दाली दी यह उसी तेजी लड़ाई कदू हो इसी सेवंटी सिक्स्टी वां वेचन तीक है और इस एक कोशन भी होंदा वहा है कि जैने तीसरी पानी पदी लडाई हुई उधे पीश्डी किन्नू होया तीसरी पानी-पदी लडाई होई और विच एक्चल फैदा किन्नू होया अंग्रेजन क्योंकि अंग्रेजन जो बेंगोल ते कभजा कर लिया मैं सुरूरते हैं हिद्राबाद तो अनों कभजा हो गया ते मराथा नाम वी साली संदी साइन सी कैसी एक तुझे माम परताब विच तीक है इस तरह जिडिए लडाईयां वे इस तन नुप पता होने चाले साल पता होने चाहिए की और की दे वेच होई वह के इंपोर्टेंट है बाबर्दिया यह जडिए रहें ठीक है अकबर्दी लडाईयां गर मद्वीं हिस्ट्री विच पाड़ती हो तुसी मॉडर्ण स्रीवार्ट दियो प्लासी ते मकसर दी लडाई तो जरी अंग्रेज्जा ते फ्रांस ते में चोई कार्णाटिक दिवार ठीक हो भी बहुत इंपोर्टेंट है नेक्स्ट इंपोर्टेंट अनौस्मेंट जिद्धा कितान उपता है पंजाब पुलीस सब तुसे अधर एक्साथ एक्साथ अधर डाउनलोड कार लो तीक है इसे बहुत वद्या तरीके ना कोर्स करवाया और एंसी क्यूब गएरा पीडिया को नौस परवाइड किते गें दूसरा तानू मतलब की 25 परसंट दा ओफ भी मिल जाएगा ठीक है तो तुसे अपनी त्या परवाइड रखन तो बाकी और वी तानू डाउट है तो इस नमबर ते कोल कर सकते हो और दूसरा कोश्चन कर दें ओके देखो एक और गाल जिदा सरने तानू दसी अगर तुसी किसे भी वीडियो ते मतलब क्लास लेक्चर सुनन देव जा नोट्स पढ़न देव तीक है उ क्यों तो बहुत। पढ़ो पिलानू अनू कम्प्लीट करो थीक है तरहो चीज समय जागे फिर को दूजी चीज चको तो की करनदे सब्सक्रणी से कि नेग्स्ट ब्लु वाटर पॉलची के ने इंटरड्यूस किते ही फ्रंसिस्को दी अलमीडिया नोट अमीडिया अलमीड की अ मिधिया थोड़ा इंट्रड्यूस किती गई सी ठीक है यह उसके परत्वाद कीसी पुर्तगाल तो पारत्दा इंडिया बीच फर्स्ट गुवएंब्नर सी इंडिया फर्स्ट गुवनर्स जो की पुर्तगाल दा के तरह न बीच वहने पर्सट पहला वह थो पुर्तगाल फिर बाद वेच वरलब बाई पर टेल ने थीक है इन्हानों मतर पिज यह पारतों ते जो सी अलमीडिया सी अलमीडिया दी ब्लु वाटर पॉलसी सी ठीक है ओधा आइडिया की सी को सेप्ट की सी के मिन्नू पार दीजरा जमीनी एरिया थीक है ओधे वेच इनन डूस्ट नी ह डालत ठीक है सदर एदिवानी डालत जेरी की ब्रित इस इंडिया कमती द्वारा स्टेबिश किती है इसी की दे दोरा देखो एवी खोशन बहुत आदे है टेलीगराम कोन ले कह सी रेलवे सिस्टम के ने स्टार्ट किता सी ठीक है और भी जेरा सिवल सर्विस दा एक्जाम ह तरह में पता होने लए करे केड़ा कम स्टार्ट किता जी केरे वॉसरोय टाइम बंगौल слब थे सेट जब फश्लर दैसा करें लिए 10 Brad a तो लेके वांड हैस्टिंग रोबर्ट क्लाइट तो बाल वांड हैस्टिंग तो लेके ठीक है माउंट पैटन तक देश हजादों तक जिनने भी वोईसरोय आए उन्हादी इंपोर्टन डिपोर्टेड काम ठीक है उता नू पता हो नहीं चैली वैसे दीमें अल्री जरें नो अजल फिर इतना कोशन आंदे है के ते ताइम किई हो तो इसी ओकए यह इंपोर्टन डॉपी के साधर ए दिवान्नी अदालत कीदे दोरा सदर दीवानि आधालत व्रन हैस्टिंग द्वारा टीके वर्न हैस्टिंग द्वारा सटाबलीश किते इसी किते कलकत्ता विच एक यह थी सुप्रीम कोड थी सुप्रीम कोड्सी टैक्षिक उड़ाई कार रहा है ठीक है टैक्स कुलेक्ट कर लिफिर सुप्रीम कार रहा है ठीक है सारगीवक बोन लैड़ाई फतर ही तीनकि सित्रा केंड़कान डरी माया, सिस्टम दियरा थे मतलब की बहुत कोउशन आते हैम मसबदारी सिस्टम ते कि मंसबदारी मतलब मतलब के इंदा मंसर्दारी है tutti छोटा मंचर यह सब्दा सी 10 सब्दा लूए दास सी जालिए nor obec पतल लगदा सी केली सब्तोबाद पोजिशन है मनसब्लारी सिस्टम दे अंडर दो सिस्टम सी एक नुक एंदे सी जाड एक सी सवार किनला रइंक होएगा किसे भी बंदेदा ज्यादा यह हाई रैंक सी हाई सीधिक्ट राजय रिष्देदार हो गे महाराजР रिष्देदार हो गे ज्यादा मत्तल र्इंक स्टेटर्स ति इने कोडिंगे मिल दी सी सेलरी मिल दी हैंगे सवार था किन्य कोर्स सकता है मिलें मद किन्न जाड़ भार दा रैंक सब्सक्राइब, फिर नाम्सर्दरी सिस्टम के इसelर गथायर, अपर दो शुरू है, तक चलता है बाद वेचे कम जोर पैगे क्योंकि मानसर्दारी दी जगा फिर केंदे रली वर डिवड़े जमिन दारा ने ले ली नेक्स्ट बैटल ओ प्लासी जरी केंदे केंदे में चोई ठीक है उंचे दमतान बकसरी लडाई और प्लासी लडाई दीका नी समझाई ते इस कुशन दान स सब्सक्राइब करेंगे 1772 वेच डिस्टी कुलेक्टर जेले सी ओ ठीक है ओधा की काम हुंदा सी में डिस्टी कुलेक्टर दा कि ला मैनेजमेंट करना ला जिद आज कल आई एस आई पेस ऑफिसर हुंदा किसे जिले दा एडिमिस्ट्रेक्शन संभालना ठीक है ला एंड ओ लेंद ओरर्ण उसे मैंटेंड करना ही तीक है कानून मुत उस्टी बनी रहे ठीक है और रोड़नीव कॉलेक्टर करना भी काम हुंदा सी ड्यैविनीव क्यों अच्छन तरुलेशन आ सागता वे कि जेरा लिचे क्रेयर्ट किता गये सब सबतों पहला सैंटी संब्टी टू कुछ है किष के वार्ण हैस्तिंग दोरा को रीट किए ठाग дней ऑफो इसथी नियपोलीयान नियपोलीयन उफ इंडीयन केश्व किंड्या विच्वगे एन पांड सकते हैं नाइटिंगेल ओफ इंडिया किन्नू कहстеं है ठीक है और iron man किन्यू केंदे है grand old man किन्यू केंदे है इतना दी question भी होंदे तो तुसी एदे ले की करो जिदे में कुछ है Napoleon of India किन्यू के आ जानदा तुसी एक list बना अगे रखो एक साइट टाइटल लेख लो कि निपोलियन ओफ इंडिया grand old man किन्यू केंदे सामने उने नाम लेख लो ओके इस तरह भी एक question एदा भी आ जानदा एक question कि किन्यू किया जानदा थीक है जिदमें question है Napoleon of India किन्यू किया जानदा नेपोलियन ओफ इंडिया समुंदर गुपता न समुंदर गुपता ले लेख चंदर गुपता ले दे शेय한 और इना ने न आपोलियन ओफ इंडिया कि क्या जानदा है की क्या किया कि कंटे ना sıक पए ब्रडाइं नीज ऱहरी इन्ना ने 9 राजे नो किंग नोर्थ दे जेरे नोर्थ राजी ठीका पार्त रेखर जी में उपड़ा भी साइड नू केंदे North धल्ले वाली साइड नू केंदे South जीके North दे उत्तर दे मतलब उत्तर दे नोर आजयानु हडाया सिते साउथ दे साउथ दे 12 राजेयों खळाया थी के समुनंदर गुपता ने और जिरे उन्हाद आ यह पिल्लर तकि अलापाद पिल्लर है है दिये ऊठी लिख पे ईंस्क्रिप्चिनीं है लिखे आगिया कि समुदर गुपता जेरा सी वहीरो सी सो बैटल तल था मतलग हुरे सो लड़ा लडियां समुदर गुपताने और सोध जतनी 시간 ठीकिया कर प्रयाग प्रयाजती भी कभी वेच भी लिखेया गया ठीक हरी सेच उन्हान लेखर हुआए पता लागल अप्रस्तों लेखर लेटे कभी लिखाई विकंटे लावा उस्तों है इस तो अलावा एवी केणा सी नांग सी और कोश्डन कोश्टन है कि कोएनी सिख्के अउतते कोई राजाव है जिरह कि Veena बजा रहे हैं इक सिखरे मेले ने खीडिशिए कोई राजा राजा आगा के तो ऑप्शन दे देगा के रा राजा घcarbon ठीक है समंधर-गुपतर लेट यह बहुत不要 इंपॉर्ट नीऊ-पॉर्टन स्मुंदर गुपता ऐसे मेरा जिना दे मदद सिक्के दो तो फोटो बनी है वी ना मझे ओंदे टाइम तो कोन है स्मुंदर गुपता ठीक है इस करके यह इंपोर्टेंट है वैसे ते नेपोलियन ओफ इंडिया नेपोलियों तो फेर भी लड़ाई हा रहे हैं हार यासी बाइस बंढ़ करें चमबल तो लेके ब्रह पुत्रा तकसी का ओकी नेक्स्ट कोशिन है हुँ इस नवाब पिंगाल डिऊरिंग व्लासी जब बैटल व्लासी लड़ाई होई उद्हों नवाब कों सी बंगोल था ठीके बंगाल नहाब कों सी सराज उद ब्लासी लड़ाई इस करके concept पढ़ो अगर तो समझ दो सोग तो समझ आना चाहिए जरूरत है तो समझ आना चाहिए था ठीक है तो ने दो स्टेटमेंट आले question पाई थे कि जरा मतलब अगर तो समझ आया है कि बायर दाउं डाव है सार मतलब फाइनल टेक्स पेगा तो तो उसको उसको अंसर जिला सी अराम ना दे ले तो बहुत कोश्व तो पुंसेप्ट समझ आए जो तो बहुत कोश्व तो तुसी डिरेक्टली पड़े नहीं तो उन्हां भी अंसर दे सकते ह सेशन दा पेपर हो या ठीकित जा फर जिस जदा इस्तुरी दे दो कोशन आई नहीं इंशन रिया है तो पंजाब कोशन आया थी टेकित यह तो लाव कॉलिटी दे कोशन आया थी अ फड़ामेंटल पार आउस जो कोशन हा थी टे एक्स विचो कोशन आई सी नहीं परेग्र तो इस तरह ना मतलब कि अपनी त्यारी नो अपने ते युकीन रखो पेलां टीचर ते भी चाड़ तो अपने ते युकीन रखो फिर सोचों के साथ समझ कि थे आंदे कुंसेप्ट समझ आदे कॉंटेंट की वधिया तो उस साब न अपनी त्यारी करो बट एक आल तुसी स्लेबस जरूर देखो कि स्लेबस एकोर्डिंग तो इकस मतलब केरे टॉपिक तान चंगी तरह आंदे केरे नहीं आंदे तो उस साब नाल अपनी स्ट्राइटी बनाओ त्यारी करो ओके नेक्स्ट बैटल उप्लासी बस फाउट इन दी एर ठीके प्लासी लड़ाई के काद सच्छाक से मिरi और काघ दाली त्यारा सौट फाय तो उस टाइंड मुगल्रा राजा कौन सी शाहा canon SEC जोदो बकसर दी लडाई हुई अगर कोशें बकसर दी लडाई हुई उदो राजा कौन सी शालम सेकिंड तो भी शालम सेकिंड नहीं अलाब बादी संदी करें से जो बना स्टार्टिंग कोश्चन कराया थी जोदो बकसर दी लडाई हुई जोदो ब्रिटिक अंग्रेज जोदो उनाने बेंगाल प्लासिंग लडाई जितली फिर उस बाद बकसर दी लडाई जितली उस तो बाद उना दते आंसी मैसूर वार की सी किरिा डेन सटी राज कारी घीदा रासी वुड्यार डेन स्टी वुड्यार डेन स्टी सी तुस टाइं ठीकनRYः डेन स्टी डेंडर इन ऑंडर झी शांगाल्वाल उस थी सब्सक्राइब कीम आप त आदेन परोड़नाया है ओक अपज recently the थी आफे जेडर अनो पड़ी लिखेर निशा पर इंटंडेलिजेंट चाहिए तीक देनारोण पदिया रिलेशन सान जो के अंग्रेज्जान बहुत खटक दे सान तो उस टाइम फेर पहले फस्ट में सूरवार हुई ठीक है पहले में सूरवार है 1767 था टाइम तक लडाई चली उस तो बाग फस्ट जो लडाई हुई तो फस्ट लडाई हो तो इनना चारा में चारा में संदिया हुई यह वह पताओं ने चाहिए थियंगा सब्सक्राइब करें दूसरा इंपोर्टेंट कि मतलब कि जदो भी हैदराली में ज़रूरत होएगी जदो भी कोई हो अटैक करूगा मराथा अटैक करेंगे जा हैदराबादे नवाब अटैक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे जदो ब्रिटिश जड़ी मदद ली आएगी हैदराली भी मदद ली आएगी वादा किता गया ब्रिटिश कंपनी द्वारा ठीक है बड़ जदो टीटी ओ मदरास होगी पीस्दा साइंस हो गया तो हुए है कि सैकेंड अगलो मैसूर वार होई मतलब ब मिल थी हैदराली नु उमील थी की ब्रिटिश जड़ी या ओधी मदद ली ओणगे थीक है मदरास दजर संदी सी ओधी पॉडिंग की वादा किता से अंग्रेज जाने क्यों है है त्टि इंडिया कंपनी थीक है इक कंपनी सी इस्टि इंडिया कंपनी जो भी पेल्ला काद पार दे परपस ली आई सी प्रेड दे फेर नहीं मतर्ड कंट्रोल करना शिरू कारता ते इस ते इंडिया कंपनी जरी सी पॉंची नी है दरली दी मदद ली ते इस कारके उनाने की किता है संदी दी उलंगडा किती सी ठीके ए कारण सी दूसरी जरी एंगलो सिखवार हो इसी पर दूसरी एंगलो सिखवार हो इसी ओदे वेच की किता है दरली नहीं मतलब कि अपने नाल का लिया मराथा नू भी मराथा नू नू ते नवाब ओ ठीके है है द्राबाद है द्राबाद नू अपने साइड का लिया पर अंग्रेजाने बाद बड़ी चलाकी नाल मराथा यह द्राबाद नू भी अपने साइड काल लिया ओके एस लडाई बेच ची ठीके एस लडाई जोदों चाल रही सी जड़ी चाल लिए ठीके सामटी एट्टी तो थीके ऐटीफोर तक यह जड़ी लडाई चल लिए दुरान ही 1782 वेच 1782 वेच दिसंबर वेच हैदर अलीद कैंसर दे कारण की होगी देथ होगी तो उसने जड़ा बेटा सी तिप्पू सुल्तान उसने यह लडाई की रखी कॉंटीन्यू रखी ठीके इस लडाई नू जारी रख्या जो 1782 वेच हैदर अलीदी देथ होगी ओके सेकिड मेस सेकिड एंगलो में सूर्वा जड़ी संद को में सुर्वा जो सल्टांसं कि कुछ है कि वसी संदी यह exceptional है loud इनौ थीच् zor of सेवंटीि 092 और इस्प्रिने उस्टी देए अंडर जेरी संदी शाइन की तिगी बहुत इंपोर्टेट है एंग्साम वेच बहुत वारे आज होके यहiens ठिके स्रीनंगम पट्रम एक्जाम में पुछन आचुका है जिस संदी लडाई पहली लडाई दूजी बहुत पूछन आया कि जिता मैं पूछले हो ना संदी केरी साइन होई वैसे ते तीजी लडाई वेच ओल्डेटी मतलब कि तिपू सुल्टान साब को चाहर चुका सी तिपू सुल्टान भी बॉलते हैं ठीक है और दूसरा कि जो तीसी लडाई होई एदे वेच की हो गया कि जो तिपू सुल्टान बहुत बुरी तरहार गे थी अध्दा जरा आचुकार है अंग्रेजा धी पॉलजी सी कि असी जित्थे जेतलिया उस राज़ों छड़ना बिनीह यहागा तो जेरे उसे वाल एक पॉल्सी सी कि जेरे भी रायती और कपजा कर लेंदा सी उन्धे ना सफ्टरी लाइन साइन कार दा है सफ्टरी लाइन्स कि बुस जेज किसे दूसरे राजे ना जा भी देश्य ताकत ना किसे कंट्री ना जा फ्रांस ना संदी नी कोई का साइन कर साथ बीना मर्जी तो बीना अंग्रेज जादी मर्जी तो ठीक है ते जरा सी है तिपू सुल्तान उन्हें मंजूर नी सी ओनने कि एक जरी म्यानाद वे दो दलवार करना एक जगाते दो राज़े नी हो सकते एक निए चमण ना पसंद करूंगा शीदो ना पसंद करूंगा बड़ मतलब में इदधा नीtem करूंगा नोंगा कि मैं भी राज्य करना तो कोई और भी राज राज करे ठीक है इद जा रज पसंद की मैं राजा होके भी दूसरे जडिए अगलो मैसुरवार हैं नहीं जोद्टी एंगलो मसुरवार हैं तो चाल लडाहियों हो जडिए नहीं है वेच ऌ अगली हैं वेटा टिप्पू-सुल्टान इस के लिज़ तुटा इसे तीसरी भएस स्री नंगांपटनम् दीस संधिस ओच चोथी वेस तो कोई बनी क्योंकि छोथी वेच नियुक्ति यह और में सूर सी हो देक अब ज़ागा है क्योंकि तिपु सल्थान लडाई देवेच लड़ते होई शीद होगे सी तीक है ते तक नेक्स्ट कोशन दा ब्रिटिश गुवर्नल ठीके इंटरवीन इन दा फियर ओफ तकम्पनिय पास सैंटी सैंटी थी इस नावनेज तीके ए मतलब कोशन एक कहरे हैं आप है कि जड़ी ब्रिटिश गवर्मेंट ही ठीके बिटिश जड़ी सरकार सी उसने मतलब कमपनी जड़ी कीड़ा एक्ट पास किता गया सी ठीक है हो या इद्धन सी जिद्धा इस्ट इंडिया कंपनी पारतवेच थी के सोलावग इस उन्हानने अपनी फैक्ट्री बनाई ठीक है सूरत बेच फैक्ट्री बनाई ओस तो लहके 1813 तक ठीक है अठाराइस सो तेरा तक इस्ट इन्डि बिटिश पार्लेमेंट रोग बिटिश देरी संसल सी नुक्सान हो दिया कि इना काम में सम प्रॉफिट देना क्योंकि इतना दी कि ये कंपनी इस कंपनी दे भी कंट्रोल कीदा है बिटिश सरकार था ठीक है तो रहां हने सोचे कि इन्हों कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है इस कार के योओ अलग अलग एक्ट लेक आई जफिरै लेको ब्रिटिश ने कंपनी दा कंट्रोल स सी अपने हट ठावे छू लिया ठीक है टेला एक्ट केडा शी जब si that the train बिटिश ने कंपटनी दा प्रिटिश द्वारा कई एक्ट लियान देगे मतब ब्रिटिश सरकार द्वारा कई एक्ट लियान देजे जिए नालो रा टाइम टू टाइम इस्ट इंडिया कंपणी नू कंट्रोल रेगूलेट करना दी कोशिश किती पर फाइनली उन्हाने 1813 वेच भी इना दर बहुत सारा रूल जिरा खतम करता था इनू कंट्रोल किता फेर 1833 वेच 1833 वेच यह मोनोपोली खतम करती कि इस्ट इंडिया कंपणी पेला ट्रेड करती सी यह जिदी ओना दी मोनोपोली सी ठीके मोनोपोली कि सिर्फ ओही मतलब ट पर फाइनली इस्ट इंडिया कंपनी नो बिलकुली खतम कर देता गया और सारा कंट्रोल कि अंडर हो गया ब्रिटिश क्रॉन ठीके मतलब राणी दा राज उन दा उते ब्रिटिश वेच जिए तो ओ दी अंडर आ गया इसी 1857 चा फाइनली ठीके सोट तो 1857 तक तक किदा र सब्सक्राइब कर प्रिटिश सरकार संद्रीन कर दो फाइनली ठीके तो प्रिश्ट इनली ठीके सब्सक्राइब कि य॥ ज़गत प्रिटिश वेच फालक कि इसे ब्रेटिश देना लडाई होगी ऑकि कुछ कि केडि संदी जडिशी ओनिश लिना पर्स्ट में सूरवार जिस्टाइब और अजरी संदी साय थिर्टाइब करेंगें तो इसाइब मंगलूरू थार्ड भी तो इसे संदी साय था पर्टनाब त्रीटिय ओभ एक्सिला चेपल ए दोनों जोदो ब्रिटिश दी इस्ट इंडीय कमप्री बिटिश दी फ्रांस दी लडाईु इसी जो दो फ्रांस ना पार्त वेच पारत वीच किधा कंट्रोल होएगा ओ देले लडाईु इसी बृतिच दे फ्रांस दे वेच छिटा जरी फ चाहिए प्रेटिश ना लडाई हुई एंगलो फ्रेंच बार भी कह दिन देना नूं ठीके अंग्रेज जाने लड़ी मैसूर देना ठीके कि बंदें बधियां रवाइस रिवीजन हो जैंदी भुट वधियां थे कोड़ीया तरीकां तो तुस्य कोष right कोशन सवर्व कर दें तो देख्या करो कि और की ऑन सागते नहीं जा इस कोशन की पता है पेपर बेर जल्या वाला बाग ते कोई कोशन बांद आगे किना प्रोटेस्ट की चाल रहा थी कोन गृफ्टार वह इसी किने गोली चलोंदा होकम दिता सी किने फायर किता सी उस तो बाद केडी कमेटी बढ़ी सी ठीक है कि मतलब बेर इंपोर्टेंट अगे आउटकाम साए इस तरह कोई भी कोशन पार दें नो दिमाग बेची सोच के दिख्या करो ओ ताहीं रहेगा जो तो आटी कंसेफ्ट दी क्लार्टी होगी ओके नेक्स्ट रहा थी फ्रेंच गवर्नर ऑफ पॉंडिचरी ठीक हो ट्राय टू मेक फ्रेंच कंपनी एज पारफूल कंपनी ठीक ह न चाहिए जेड़ा बहुत जादा किर्सी फेम्स ही कि पॉंडीचरी जगाड़ यंशे मने फ्रक्स्यां में और स्फ tirar से पर्टक्त्व हरो प्रोप आजके से जोगा प्लोडी कर्का दोल्य अगर फ्रांस ना लडाईया है जिन्हों की कार्णाटिक वार्वी केंदे हैं वो देविच पेली लडाई वेच बहुत बदिया टक्कर दिती सी अंग्रेज जानू ठीके मता इस्ट इंडिया कंपणी नू ठक कर दिती सी बट कियो यह अगरो रेंदा ठीके अगरो दूजी ल प्राजा जासी रूलर सी उन्हाने डुपलेक्स नू वापस बना रहा है अगर डुपलेक्स रहेंदा ते फिर बहुत वधिया टक कर देनी सी ओनने इस्ट इंडिया कंपणी नू अगरो डूपलेक्स बहुत ही डिपलोमाटिक सी ठीके बहुत वधिया मतलब ओ सी मतलब कि इस्ट इंडिया कंपणी जो बहुत वधिया लॉर्ड वोईस रहे हैं मतलब वधिया मतलब इंटेलिजेंट जिना ने दमाग ठीके चलाकी नाल जिना ने कबजे किते ठीके ओसे तरह डुपलेक्स भी बहुत ही इंटेलिजेंट सी ओके नेक्स विच चैटर एक्ट ब्राउक कुंपनी मोनोपली छी के रहाँ के रहाँ एक्ट है जिनने इसंडिया कम्पनी दी ऐडि मौनोपली मोनोपली कि सिरफ ट्रेड कार सकती है ठीक है वो खतम कारती और कुपरी आंब यह क्शिर्फ इंडिया कमपनी सी एक खतम का दिती इंडिया कमपनी और और कमर्शिल भॉड़ी नहीं रह चुकी सी पर बात ब्रिटिश राज़दा नी पत्तर रखया पर बाद वेच जदो इना नुकसान देना शुरु करता है जो इस्ट इंडिया कंपणी ने फैदा नहीं दिता तो ब्रिटी सरकार ने की किता इना नुझ साहिट करता है ठीक है तो 1833 वेज एक चार्टर एक्ट आया ठीक है जिसना बिल पास ने उन दे साथ दे संसद वेज बिल पास होगे एक्ट बान दे आ है उसे तरह उसे तरह ठीक करेंट ब्री którzy इंडिया खेक करने फीफ ने पिलिटिश इंडिया कांसी कोंसी विलियम बैंटिक कौन सी विलियम विलियम बैंटिक ठीक है फर्स्ट गवर्णर जनरल ऑफ इंडिया जा फर्स्ट गवर्णर जनरल ऑफ ब्रिटिश इंडिया किनू किया जा विलियम बैंटिक नो और विलियम बैंटिक दे लेटर इंपोर्टेंट की है सती एक्ट ठीक है सती इसरी प्रत्थानों खतम करके सती एक्ट की दे दुर आले आंदा गया सी विलियम बैंटी तो कोश्चन भी आंदा तो पर इंपोर्टेंट कि यह कि फस्त ला कमिशन पार्थ पहला लाग कमिशन जो ग्रेजा टाइम बन यहां फस्त लाग कमिशन के अप्ट देंडर बन यहां सी ओवी चाटर एक्टी-थर्टी-थी ठीक है इसलिए दसे निया कि जो फर्स्ट गवर्णर जनर पिलासी गवर्न जनरल पेंगाल गवर्नर पेंगाल वह सारा काटेंगे उन्हें यहां पार पूरे ते साथ अकप जाव हैं तो क्यों रहां नाम बदल के यह रख दिया फॉस्त गवर्नर जनरल ओफ इंडिया के रेक्ट देंडर चार्टर एक्ट 1833 ठीक है यह देंडर होर की गीता इस इंड तो थेंग चार कोशन करा दिया और इस सारी कोशन इंपॉर्टन ने ठीक है इसलिए नोट्स बना देना फॉस्त लाग कमिशनर ठीक है फॉस्त लाग कमिशनर पॉइंट किता है चार्टर एक्ट 1833 ठीक है तो इस नंदे फॉस्त चेयर्मैन कॉन सी लॉड मैखूले ठीक है मैखूले ठीक है कि फॉस्त लाग कमिशन जो पॉइंट किता गया अंडर चार्टर एक्ट 1833 ठीक है फॉस्त चेयर्मैन कॉन सी लॉड मैखूले ठीक है यह वी कोशन इंग्जाम वेज आ चुका है ओके और इंग्जाम वेज जो सिवल सर्वीस ही ठीक है सिवल सर्वीस बट उदो मतल्स जो रूल रेगुलेशन ही और बहुत ज्यादा डिफिकल्ट रखेगे इसी ओके समझेया चार्टर एक दें दो तिन पॉइंट बहुत इंपोर्टन ठीक है उस्तों बाद लीचे दूसरा कोशन है वें इस्ट इंडिया कंपनी वास फार्म्ट दी मुगल इ कुल्त आया ठीक है इस्ते इंडिया कंपनी ने की उस औरत हाऊं में किस राज़ा अदृत बेट डाहां में चाहां ऑस इंप्रमिशन लेंगा इसी और estiver सूराफ करन आया सूरत बेच ऐत दीपर्मीशन नहीं कि कुशन के बादल के आजानादा कि सूरत वेच फैक्टरी जेडी सी इस्टि इंडिया कंपनी कि लिए तो लोह जा फोल यह शुरत वेचिंत्त हो इस वह बने हम सिरत्स पश्चन पंदें करांगे बात किन्हीं सब्जेक्ट है पॉलिटी जितना वी नौमिक्स बगारा जो गढ़ी कोशन अधिक तो बगारा करें तो बाद कि इस तो बाद असी पाकी और अपनी त्यारी रोगत तो दो एक अंदे रोज पढ़ा करो थोड़ा टाइम कड़ा करो अपने ली ठीक है तो मतलब ज्यादा नर्वस नहीं और श्ट्रेस नहीं ले नी ठीक है जो कुर। बस अपनी त्यारी दे त्यान दो त्यान राम नाल अपनी डिवीजन करो और जो सब्जेक्ट अनु जादा वदिया अंदेने अपने स्लेवस देखो उस जरे सब्जेक्ट अनु अंदेने त्यारी रखो ठीक है थैंक यू सो मच